कम्पिटर चालू होने के बाद में अगर इस तरह से मैसेज आ रहा है SMART Status Backup Replace तो इससे Solve कैसे करेंगे वो देखेंगे हम कीबोर्ड से Delete Press करना हुआ कि इसे Restart करने के बाद और Delete का बटन दबाते रहना है और इसमें फिर अब हम यहां से जो दूसरा Option है Advanced BIOS Features यहां पर जाना है और यहां पर से Third Boot Device तो हमें यहां से जाना होगा First Option में BIOS से Standard BIOS Features BIOS Features में से सबसे जो यहां पर Hard Disk Option है Hard Disk पर जाने के बाद इंटर करना है और SMART जो है Auto Mode इसे Disable कर देना है Disable करके हम F10 दबाएंगे Keyboard से और इंटर कर देंगे अब यह Message आपको नहीं आएंगा झाल करना है